हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका अपने प्यारे channel unique garden garden में स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आपको दिखाते हैं कि अगर ग्रीन नेट नहीं होता तो आज हमारे छत पे क्या होता। जी हाँ दोस्तों, मैं सही कह रहा हूँ कि यदि ग्रीन नेट आपके पास नहीं है तो आप छत पे gardening करने जा रहे हैं या कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि आपके कीमती पौधों की क्या दशा होने वाली है। आइए हम आपको दिखाते हैं कि जो पौधे हमने ग्रीन नेट में रखे हुए थे उनका क्या हाल है और जो पौधे हमने ग्रीन नेट के बाहर रखे थे उनका क्या हाल। देखिए, हमने ये छोटा सा ग्रीन नेट अपने गार्डन में लगाया हुआ है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसकी चौड़ाई और लंबाई भी कुछ खास नहीं है, क्योंकि ये बड़े महंगे भी थोड़े पड़ते हैं और इनकी सारी व्यवस्था भी करनी होती है, तो इतना ज़्यादा पैसा भी नहीं हो सकता है कि आदमी लगाए। तो जो लोग कहते हैं कि gardening बड़ी सस्ते की चीज़ है, बहुत ही आसानी से हो जाती है, और तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और यदि आप gardening सही तरीके से यदि करना चाह जा रहे हैं और करने की इच्छा भी रखते हैं तो आपको ग्रीन नेट लगाना ही होगा, वरना आपके सारे जितने भी कीमती पौधे होंगे उनकी दशा बहुत ही ख़राब हो जाने वाली है, यहाँ तक कि वो ख़त्म हो जाएंगे, जिसकी चांसेस ज़्यादा रहेगी, बचने की कोई चांस नहीं है। जैसा कि आइए हम आपको दिखाते हैं कि जी समय गर्मी बड़ी भीषण पड़ रही है और इस भीषण गर्मी में अपने कीमती पौधों को बचाना भी एक बड़ी समस्या है। और जैसा कि आप देख ही रहे हैं कि हमारे यहाँ भी तमाम तरह के पौधे लगे हुए हैं और इन पौधों को बचा के रखना बड़ी मुसीबत है। देखिए, ये केला का प्लांट लगा हो तो इसकी क्या दशा हो गई, ग्रीन नेट के बाहर है ये थोड़ा, इसलिए इसकी दशा भी ख़राब हो गई। और ये देखिए, ये हमारा बेला का प्लांट है, मोगरा का, इसकी भी दशा आप देख लीजिए, सारी पत्तियां जल चुकी हैं, किसी तरीके से बस ये सरवाइव करके खड़ा है। और जैसा कि इसलिए अगर इस समय भीषण गर्मी में आप अपने पौधों को बाहर रख रहे हैं तो समझ लीजिए आप अपने पौधों के साथ काफ़ी खिलवाड़ कर रहे हैं, इसलिए इनको आप ग्रीन नेट में ज़रूर रखें।
आइए अब आगे चलते हैं। इतनी भीषण गर्मी में तो इंसान तो क्या सारे पौधे भी सरवाइव नहीं कर पा रहे हैं, बड़ी बुरी दशा हो जा रही है उनकी। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा यह बोगनबेलिया का प्लांट बहुत ही सुंदर प्लांट था, इसमें फ्लावरिंग भी बड़ी ज़बरदस्त हो रही थी, लेकिन आज इस भीषण गर्मी में ग्रीन नेट के बाहर होने के कारण इसकी दशा पूरी तरह से ख़राब हो चुकी है। इसकी पत्तियों के साथ साथ ही इसकी सारी जो आप डालियाँ भी देख रहे हैं वो भी पूरी तरह से डैमेज हो चुकी हैं।
अब पता नहीं ये इसमें से नए कल्ले निकलेंगे कि नहीं निकलेंगे, ये तो भविष्य की बात है। लेकिन ग्रीन नेट में न रखने का बड़ा ही खामियाजा भुगतना पड़ा। ये ड्रैगन फ्रूट का कटिंग से तैयार किया हुआ प्लांट था, इसकी भी दशा पूरी तरह ख़राब हो चुकी है। देख रहे हैं इसकी भी पीला पड़ के सूख के ये भी ख़राब हो गया, वाइट हो गया एकदम। और दूसरी हमारा बोगनविलिया का प्लांट है, इसकी पत्तियाँ भी काफ़ी पूरी तरह से जल चुकी हैं, लेकिन ऊपर वाले की कृपा थी कि ये प्लांट सरवाइव कर गया और अभी तक इसमें जीवन बना हुआ है, पूरी तरह से ये डैमेज नहीं हुआ है। और इसी तरह इसकी भी पत्तियाँ इसमें से नए नए कल्ले तो निकल रहे हैं, लेकिन किसी तरह से ये पौधा भी सरवाइव कर गया। इसमें ग्रोथ अभी तो नहीं है, लेकिन हल्का बारिश के मौसम आने के बाद इसमें ग्रोथ काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलेगी। तो पूरे का मतलब यही निकलता है कि यदि आप छत में खुले में gardening कर रहे हैं तो भीषण गर्मी के मौसम में
आपको ग्रीन नेट की व्यवस्था अवश्य कर लेनी चाहिए। जो भी प्लांट हमारे ग्रीन नेट से बाहर रखे गए हैं उनकी दशा आप देख ही रहे हैं। कुछ ही प्लांट इसमें अच्छी तरीके से सरवाइव कर पाए किसी भी तरीके से, लेकिन ज़्यादातर प्लांटों की दशा काफ़ी ख़राब हो चुकी है। यदि कोई अच्छा सा आइडिया आपको भी दिमाग में आता है पौधों को बचाने का इतनी भीषण गर्मी में, तो ज़रूर हमारे कमेंट में करके वो उपाय ज़रूर बताइएगा। उस उपाय को अगर कारगर रहा तो उसको और भी लोगों के पास शेयर करूँगा, जिससे कि उन लोगों को भी फ़ायदा हो सके। तो आप कमेंट में ज़रूर अपनी नए नए आइडिया दीजिएगा, जिससे कि हम अपने प्लांट को अच्छी तरीके से बिना बिना ग्रीन नेट के भी अगर बचा सकें तो ये बहुत बड़ी बात होगी। तो आप कमेंट में अवश्य इस बात को जिक्र ज़रूर करिएगा।
ये हमारा नींबू का प्लांट है जो ग्रीन नेट के नीचे रखा हुआ था। जब ये बाहर था तो इसकी दशा काफ़ी ख़राब हो चुकी थी, लेकिन जब से इसे ग्रीन नेट के नीचे हमने रखा, काफ़ी अच्छा तरीके से ये सरवाइव कर गया। मैं इस प्लांट को रिपोर्ट करने वाला था, लेकिन सोच रहा हूँ कि जब बारिश का मौसम आ जाए तभी मैं इस प्लांट को रिपोर्ट करूँ, क्योंकि इसकी पॉट काफ़ी डैमेज हो चुका है, सड़ गल गया है इसका प्लास्टिक। और भी हमारे सारे प्लांट जो ग्रीन नेट के अंदर रखे गए थे उनका काफ़ी अच्छे तरीके से वो बचे रह गए, सरवाइव कर गए और उनमें फ्लावरिंग भी अच्छी खासी हो रही है। तो आप यदि छत पे gardening करने जा रहे हैं तो अवश्य ग्रीन नेट की व्यवस्था कर लें या ऐसे उपाय ज़रूर अपनाइए जिससे कि आपके कीमती प्लांट जो है गर्मी के मौसम में भीषण गर्मी से, जबकि टेम्परेचर आपका सैंतालीस अड़तालीस चल रहा हो, तो उसमें आपके प्लांट जो है सरवाइव कर जाएं और बचे रहें। तो आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ज़रूर पुश कर।